नमस्कार मित्रों। मित्रों, चाणक्य ने बहुत सी ऐसी सी बातें बतलाई हैं जिस पर आज भी लोग सोचने पर, विचार करने पर मजबूर हो जाते हैं। उस समय उनकी कही हुई बातें आज भी बहुत ही सटीक साबित होती हैं। इसीलिए आज भी यूट्यूब पर हो या वेबसाइट पर हो या धार्मिक ग्रंथों में हो, कहीं भी हो, मतलब चाणक्य की जो नीति है वह आज भी जो है कि लोगों में लोकप्रिय है। आज मैं चाणक्य की चार ऐसी बातें बताऊंगा जिन्हों जिसको जो है कि चाणक्य ने मृत्यु के कारणों से जोड़ा है। उन्होंने बताया कि इन्हीं चार कारणों से आदमी की मृत्यु अचानक होती है। और हालांकि अब तो बहुत सी चीज़ें कुछ बदल चुकी हैं, लेकिन चार मुख्य कारण उन्होंने बताया है जो असमय मृत्यु का कारण बनती हैं। वो चार कारण क्या है? पहला है दुष्ट पत्नी, दूसरा है सठ मित्र, तीसरा है उत्तर देने वाला सेवक, और चौथा है सांप वाले घरों में रहना। ये चार कारण उन्होंने बताया था, लेकिन चौथा जो कारण है सांप वाले घरों में रहना, उस समय उन्होंने जब कहा था तो उस समय की जो सिचुएशन था, जो परिस्थिति थी, जो लोकेलिटी थी, उस समय के लिए तो सत्य साबित होती थी। क्योंकि उस समय लोग जंगलों में, खेतों में कुटिया बना बना कर लोग रहते थे, जिसमें सांपों का ज़्यादातर डर होता था। इसीलिए ये वाक्य उन्होंने बोला और लिखा कि सांप वाले घरों में रहना भी मृत्यु का कारण है। लेकिन अब वो चीज़ें नहीं है, अब तो सब लोग अच्छे घर बना कर के सब लोग रहने लगे हैं और कुटिया भी बनाते हैं तो बिल्कुल सेफ्टी बनाते हैं। लेकिन तीन बातें जो है वो आज भी सही साबित हो रही हैं। पहला, दुष्चरित्र, जो दुष्ट पत्नी होती हैं, और दूसरा जो सठ मित्र, अर्थात जो धोखा देने वाला मित्र है, और तीसरा जो है कि उत्तर देने वाला सेवक। तो पहली बात जो है दुष्चरित्र पत्नी पर है। यदि किसी कोई किसी के पत्नी दुष्चरित्र निकल जाए और किसी दूसरे के साथ किसी भी तरह का संबंध हो जाता है या फिर कोई बात हो जाती है, तो वह जो है कि आप अक्सर देखते होंगे कि पेपरों में आता है कि फला महिला ने अपने प्रेमी के संग जो है कि मिल करके पति की हत्या कर दी। तो ये ये पहली बात जो है कि ये दुष्चरित पत्नी है तो आपके मृत्यु का कारण बन सकती है, और तो ये पहला कारण आज भी सटीक सही हो रहा है। दूसरा जो कारण है सठ मित्र। सठ मित्र का मतलब धोखा देने वाला जो मित्र होते हैं, जो अपने स्वार्थ के लिए मित्रता करते हैं और स्वार्थ के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार रहते हैं। अक्सर पेपरों में भी चीज़ें आती रहती हैं कि दोस्तों ने, चार दोस्तों ने मिल करके, दो दोस्तों ने मिल करके पैसे के लिए या किसी लड़की के लिए या किसी चीज़ के लिए अपने मित्र का ही जो है कि मृत्यु दे दिया या खून कर दिया। तो इस तरह के जो है कि ये शब्द मैं यूज नहीं करना चाहता हूँ मित्रों। तो ये जो है कि इस तरह की घटनाएं आप समझ रहे हैं, खुद समझदार हैं कि ये मित्र जो है कि धोखा, मित्रों के धोखा देने के कारण भी जो है कि आज भी मृत्यु हो जाती है अचानक। तो ये दूसरा कारण भी जो उनकी है चाणक्य की नीति में लिखा गया है वो आज भी सही साबित हो रही है। और तीसरा जो है उत्तर देने वाला सेवक, अर्थात मुंह बोला जो सेवक होता है, जो सेवक जो सर्वेंट होता है, जो नौकर होता है, बड़े बड़े घरों में नौकर होते हैं मित्रों। तो कार उन्होंने बताया, चाणक्य ने बताया कि वो घर का हर एक राज जानता है और इसी कारण से वह उससे जो है कि खतरा हो जाता है, क्योंकि कोई भी चीज़ या कोई भी बाहर का व्यक्ति जो है कि जब घर में एंट्री करता है या कुछ भी गलत कर, करना चाहता है तो वहाँ के नौकर को पकड़ता है, उसको मिलाता है, कुछ पैसा देकर, कुछ लालच दे करके मिलाता है और जो है कि घर में जो है कि मालिक साथ कांड करवा देता है। या फिर नौकर के खुद मनसा बदल जाए, खुद उसका लालचपन बढ़ जाए तो इरादा बदल जाए तो भी अपने मालिक का जो है कि मर्डर कर देता है और जो है कि संपत्ति लेकर चला चला जाता है। ये अक्सर पेपरों में आता रहता है, आप देखते हैं। तो ये तीनों चीज़ें जो दुष्चरित पत्नी हैं, सठ मित्र हैं और ये जो उत्तर देने वाला सेवक जो वर्ड यूज किया गया है वही मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो धोखा देने वाला सेवक इसको भी बोल सकते हैं। तो इस तरह के तीन चीज़ें आज भी सही साबित हो रही हैं। चाणक्य की नीति बहुत ही पुरानी है और जो है कि लगभग इनका जन्म हुआ था तीन सौ बहत्तर ईसा पूर्व में लगभग हुआ था और इनकी मृत्यु दो सौ बयासी ईसा पूर्व के लगभग में हुई थी। लगभग चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य के महामंत्री थे और चंद्रगुप्त मौर्य को स्थापित करने में, साम्राज्य को स्थापित स्थापित करने में चंद्रगुप्त मौर्य के शासन की बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी चंद्रगुप्त जी ने, इसीलिए वहाँ के वे महामंत्री थे। तो मित्रों, उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और इसी तरह का उपयोगी और जानकारी पर वीडियो आपके सामने लाता रहूँगा। चैनल आपको लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि मेरा लेटेस्ट वीडियो आपके सामने आता रहे। नमस्कार।